हेलो एवरीवन तो गर्मियों का मौसम शुरू होते ही खाना खाने की बिल्कुल इच्छा नहीं करती है। मन करता है कि कुछ हल्का फुल्का खा लिया जाए या कुछ ऐसा बनाया जाए जो इंस्टेंट भी हो और खाने में बहुत टेस्टी लगे और साथ में हेल्थी भी हो और बच्चे भी इसे आराम से खा सके। तो यही सोचते हुए मैंने कहा कि क्यों ना आज उपमा बना लिया जाए। तो मैं आज आपके साथ उपमा की recipe शेयर करूँगी जो बनने में बहुत आसान है और बहुत ही अच्छे टेस्ट के साथ मैं इसे बनाना बताऊँगी कि मैं इसे किस तरीके से बनाती हूँ ताकि ये सभी लोगों को बहुत पसंद आए और बच्चे तो खासकर इसे बहुत ही स्पेशली पसंद करें क्योंकि बच्चों को उपमा बहुत ज़्यादा पसंद आता है। बहुत बच्चे मीठा नहीं खाते हैं नमकीन खाना पसंद करते हैं, यानी कि कुछ तीखा खाना पसंद करते हैं तो उन बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा और अभी तो बच्चों की छुट्टियाँ भी चल रही हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक मीडियम साइज़ का आलू ले लिया है और उसे अच्छे तरीके से छील करके और उसके बारीक बारीक टुकड़े कर लिए हैं। तो आपको इसको बिल्कुल बारीक बारीक कट करना है ताकि जब हम इसे पकाएँ तो ये आसानी से पक जाए। इसके बिल्कुल भी ज़्यादा मोटे टुकड़े नहीं करने हैं, नहीं तो आप ज़्यादा मोटे टुकड़े करेंगे तो ये फिर पकने में थोड़ी समस्या होगी। और साथ ही में मैंने ले ली है थोड़े से बीन्स लिए हैं। अभी गर्मियों का मौसम शुरू है तो गर्मियों के मौसम में आपको गाजर तो मिल नहीं पाएगी। बहुत सा, सारी सब्ज़ियाँ ऐसी होती हैं जो गर्मी के मौसम में मिलती नहीं है। तो इसलिए आज मैं इसमें बीन्स डालूँगी, साथ में शिमला मिर्च ऐड करूँगी। तो बारीक बारीक करके मैंने शिमला मिर्च भी काट ली है। शिमला मिर्च का टेस्ट इसके अंदर बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए इस तरीके से मैंने बीन्स काट ली है और करीबन बीन्स के अगर आप देखें तो 15 से 20 बीन्स मैंने ले ली थी जिसे बारीक कट कर लिया है। ज़्यादा शिमला मिर्च मैंने इस्तेमाल नहीं करी है, मैंने इसमें एक शिमला मिर्च डाली है और साथ ही में मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज डाला है। तो मीडियम साइज़ के प्याज को भी मैंने कट कर लिया है। अब क्या करेंगे कि इसे मैंने एक प्लेट लेकर के और उसमें ये सारी चीज़ें अलग करके रख ली है ताकि अब हम चॉपिंग बोर्ड पर कुछ और भी मैं सब्जियाँ काटूँगी तो मैं आराम से काट सकूँ। मेरा चॉपिंग बोर्ड थोड़ा छोटा है तो इसलिए थोड़ी समस्या होती है कि मैं इसके ऊपर ज़्यादा सब्जियाँ नहीं काट पाती हूँ। तो अब मैंने दो तीखी वाली लाल मिर्च ली है, सॉरी हरी मिर्च ली है। ये मेरे टेरेस गार्डन में आ रही है और ये बहुत ही ज़्यादा तीखी है, इसलिए मैं ज़्यादा हरी मिर्च का इस्तेमाल नहीं करूँगी। ये मैं दो ही हरी मिर्च डालूँगी और साथ ही मैंने एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का डाला है। अदरक का टेस्ट इसके अंदर बहुत ही अच्छा आता है उपमा के अंदर। अब क्या करेंगे कि एक पैन लिया है और पैन में डाल दिया है मैंने देसी घी। आप चाहें तो इसे रिफाइंड तेल में भी बना सकते हैं, अगर आप सरसों का तेल खाते हैं तो आप उसमें भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसे आज घी में बनाऊंगी। तो सबसे पहले देखिए मैंने घी गर्म कर लिया है, उसमें डाल दिया है एक चम्मच भर के मैंने राई डाली है और साथ ही मैंने इसमें आधा चम्मच चने की दाल डाली है और उसके बाद मैंने आधा चम्मच इसमें धुली हुई उड़द की दाल आ, मतलब डाल दी है। तो तड़के में आपने देखा कि मैंने क्या क्या डाला है, राई डाली है, चने की दाल डाली है, उड़द की दाल डाली है और साथ में डाल दिया है करी पत्ता। करी पत्ते का टेस्ट इसके अंदर बहुत ही अच्छा आता है।
अगर आपको आसानी से कड़ी पत्ता मिल जाए तो आप ज़रूर से डालें। अब मैंने एक कटोरी भर करके इसके अंदर सूजी डाल दी है। तो सूजी कोई स्पेशल सूजी नहीं है, आप ऐसा ना सोचें कि मोटी वाली लेनी है या पतली वाली लेनी है, बारीक वाली मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है। जो मीडियम सूजी मार्केट में मिलती है, जो हलवा बनाने के काम में आती है, आप उसी सूजी का इस्तेमाल करें। लेकिन आप सूजी को छान ज़रूर लें। आप छानने के बाद ही सूजी का इस्तेमाल करें, नहीं तो क्या होता है कि बहुत बार पुरानी सूजी होती है तो उसमें कीड़े भी होते हैं। तो इसलिए आप विशेषकर ध्यान रख करके सूजी को छान करके इस्तेमाल करें। और देखिए इस तरीके से मैंने डाल दिया इसके अंदर, पैन के अंदर, जिसमें मैंने तड़का लगाया था। अब हम इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक, तो देखिए ये कम से कम पाँच मिनट बाद इस तरीके से गोल्डन ब्राउन होने लग गई है। तो आपको इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से भूनना है। आपको इसे ज़्यादा तेज़ हीट पर नहीं भूनना है, यानी कि ज़्यादा तेज़ आंच पर नहीं भूनना है, आँच मीडियम रहनी चाहिए ताकि ये अच्छी तरीके से धीरे धीरे करके पकने मतलब अच्छी तरीके से भुन जाए। अब ये अच्छी तरीके से भुन गई है तो मैंने इसको रख दिया है साइड में और चढ़ा ली है एक मोटे तले की मैंने कढ़ाई ले ली है और इसमें डाल दिया है फिर से एक चम्मच मैंने देसी घी डाला है और साथ ही में मैंने एक टुकड़ा बटर का डाला है। टेस्ट इसके अंदर बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपके पास बटर नहीं हो तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर किसी के पास बटर होता ही है, मेरे पास था इसलिए मैंने इसमें डाल दिया है। अब ये दोनों जब मेल्ट हो गए हैं घी और बटर, तो मैंने इसके अंदर डाल दिए बारीक कटी हुई अदरक डाली है और साथ ही में जो मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली थी इसको हम डाल देंगे घी के अंदर और बटर के अंदर। और देखिए इसे बहुत अच्छी तरीके से आपको फ्राई करना है। आपको इतना फ्राई करना है कि ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन नहीं होना चाहिए, ये हल्का सा आपको सिर्फ बिल्कुल थोड़ा सा इसको फ्राई करना है ताकि इसके ऊपर किसी तरीके का कलर नहीं चढ़े। और उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं प्याज, जो बारीक कटे हुए मैंने प्याज का रखे थे, बारीक कटे हुए मैंने प्याज डाल दिए हैं। और प्याज को भी हम आराम से भून लेंगे। मतलब आपको फ्लेम को थोड़ा तेज़ ही रखना है, आपको लो या मीडियम फ्लेम नहीं रखना है, फ्लेम हाई रखना है। हमें ये जो हम इसके अंदर सब्जियां डालेंगे ये सब्जियां हमें मतलब भूननी है, यानी कि अच्छी तरीके से सौटे कर लेनी है। और उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं आलू। तो प्याज को भी आपको बिल्कुल गोल्डन ब्राउन नहीं करना है या ट्रांसलूसेंट नहीं करना है। प्याज डालने के बाद मैंने इसके अंदर डाल दी है बारीक कटे हुए आलू। अगर आप आलू पसंद नहीं करते हैं तो आप आलू स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास थोड़ी कम सब्जियां थी इसलिए मैंने इसके अंदर एक आलू भी बारीक कट करके डाला है। और अब क्या करेंगे कि फटाफट से एक जिस कटोरी से मैंने सूजी नापी थी उसी कटोरी से मैंने तीन कटोरी पानी ले लिया है और इसे मैंने साइड में गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है। तो आप कभी भी उपमा बनाएं तो आप उसके अंदर गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें। तो देखिए अब जब तक पानी गर्म होता है तब तक इधर मैं मसाला मतलब आलू चलाना भूल गई थी, तो आलू थोड़ा सा गोल्डन ज़्यादा ब्राउन हो गया है। और देखिए इस तरीके से अब इसके अंदर मैंने डाल दी है बीन्स और साथ ही में मैं इसके अंदर डाल दूँगी शिमला मिर्च। इन दोनों को डाल देने के बाद इसे हम वापस से अच्छी तरीके से भून लेंगे। आप ज़रूर से एक बार इसे ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आता है, मैंने आपको पहले भी बताया है। तो जब भी शाम के समय भी अगर आपको भूख लगती है तो आप इसे बिल्कुल आसानी से बना सकते हैं। मुझे तो ये इसको बनाना बहुत ही आसान लगता है क्योंकि इतना जल्दी बन जाता है और ये बहुत हेल्दी भी होता है और हल्का भी होता है खाने में।
और देखिए इस तरीके से जब प्याज और शिमला मिर्च और बीन्स अच्छी तरीके से सिक गए हैं मतलब करीबन ये फिफ्टी परसेंट तक मैंने इन्हें भून लिया उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। नमक डालने से क्या होगा कि जो हमने आलू डाले हैं, वो आलू भी अच्छी तरीके से पकने लग जाएँगे, यानी कि सब्ज़ियाँ थोड़ी पकने लग जाएँगी। अगर हम पहले नमक नहीं डालेंगे तो सब्जियों को पकने में थोड़ी समस्या आएगी। तो देखिए अब मैंने नमक डाल करके इसे एक से दो मिनट तक फ्राई कर लिया है। अब क्या करेंगे कि इसके अंदर मैं डालूँगी ये पाव भाजी मसाला है। तो आप एक बार ज़रूर से पाव भाजी मसाला इस्तेमाल करके देखें। ये मसाला अगर आप इसके अंदर डालेंगे तो मैंने करीबन एक चम्मच, सवा चम्मच मैंने भर करके पाव भाजी मसाला डाला है। तो उसको डालने के बाद आपको इसमें किसी और मसाले को डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैंने इसमें सवा चम्मच पाव भाजी मसाला डाल करके अब मैं इसे वापस भून लूँगी। तो देखिए इस तरीके से आप इसको बिल्कुल आराम से चलाते हुए इसको भून लें और इधर हमारा पानी गर्म हो गया है और अब मैंने इस मसाले के अंदर डाल दी है भुनी हुई सूजी और भुनी हुई सूजी डालने के बाद हमें इसे वापस अच्छी तरीके से चला लेना है। तो देखिए इस तरीके से ताकि मसाले की जो कोटिंग है वो सूजी के ऊपर अच्छी तरीके से हो जाए। तो इस तरीके से मैंने इसको चला लिया है। अब मेरे को इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं और उसके बाद मैं इसके अंदर डाल दूँगी। जो पानी हमने गर्म किया था, ये पानी हमको इसी के अंदर डाल देना है, लेकिन आपको सावधानी पूर्वक डालना है, अपने हाथ को बचाते हुए डालना है, क्योंकि पानी भी गर्म रहता है और जैसे ही हम सूजी के अंदर डालते हैं तो बहुत बार ये उछल करके बाहर भी आने लगता है। तो किचन का जब भी आप काम करें तो थोड़ी सी सावधानी से करें, नहीं तो थोड़ी सी भी सावधानी अगर हट जाती है तो बहुत बड़ी दुर्घटना हो जाती है, तो इसलिए आप विशेष ध्यान रखें। और देखिए अब इसको हम गर्म पानी डालने के बाद सूजी को जब चलाना शुरू करते हैं तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से पकने लग जाती है और देखते ही देखते ये इतनी आराम से पक जाएगी और ये गाढ़ी होने लग जाती है। तो देखिए एक बार तो आपको ऐसा लगेगा जैसे हलवे की तरह, बिल्कुल ये हलवे की जितनी जल्दी हलवा बनता है उतनी ही जल्दी ये बन करके तैयार होती है। बस इसमें खाली थोड़ी सब्जियाँ होती हैं तो सब्जियों को काटने में मेहनत होती है, तो आप मेहनत से बिल्कुल भी ना घबराएं और ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। आप इसके साथ खाने के लिए चटनी भी बना सकते हैं। अगर आप नारियल की चटनी बनाते हैं तो नारियल की चटनी बहुत ही अच्छी लगती है इसके साथ, या आप इसके साथ दही मसाले वाला छाछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दही खाने के शौकीन हैं तो आप थोड़ा सा दही भी खा सकते हैं इसके साथ में। तो ये दो तीन तरीके की चीज़ों से आप इसको खा सकते हैं। बच्चे तो इसे सॉस के साथ भी खाते हैं, बच्चों को इतना ज़्यादा पसंद होता है सॉस तो। तो देखिए ये आप गर्मा गर्म मतलब ये अब हमारा बन करके तैयार हो गया और मैंने इसके ऊपर डाल दिया है हरी पत्तीदार धनिया डाल दिया है और ये हमारा उपमा बन करके तैयार हो गया है। तो अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।